नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए फिजिक्स के 40 एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट पेपर लेकर आया हूं। विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए ये क्वेश्चन आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं सबके लिए इंपॉर्टेंट है। आपके लिए हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए 4 सेकंड का समय दिया जाएगा। अपना स्कोर चेक करके लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करिएगा। 40 में से कम से कम आपको 25 क्वेश्चन सही करना है, ये आपका टारगेट स्कोर रहेगा। अगर आपने प्लस अचीव किया तो ये आपकी एक प्रकार से कहें तो तैयारी बतलाएगी। और आज रात में 10 बजे मैं लाइव आ रहा हूं पढ़ाने के लिए अपने इस चैनल पर, तो आप सभी जो भी नए हैं या जो भी पुराने हैं 10 बजे करेक्ट टाइम पर लाइव आ जाइएगा, मैं लाइव पढ़ाने आ रहा हूं आज। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, कम तापमान पर सीसा निम्नलिखित में से किस रूप में बर्ताव करता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कम ताप पर सीसा जो है ये बर्ताव करता है एक प्रकार से श्रेष्ठ चालक की तरह। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कम तापमान या कम ताप मात्रा पर सीसा निम्नलिखित में से किस रूप में बर्ताव करता है, तो श्रेष्ठ चालक, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। किसी आवेशित संवाहक पदार्थ में विद्युत शक्ति कहां रहती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो किसी आवेशित संवाहक में विद्युत शक्ति जो है उसके बाहरी सतह पर रहती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, कभी भी करंट लगता है तो बाहरी परत ता, तार की जो है टच करने पर लगता है। तो आवेशित संवाहक पदार्थ में विद्युत शक्ति जो है उसकी बाहरी परत पर रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। लक्स किसकी इकाई है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो लक्स जो है प्रतिदीप्ति की इकाई है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसा ही मात्रक पूछे जाते हैं। लक्स किसकी इकाई है, तो प्रदीप्ति की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जा सकता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जा सकता है, तो श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध के साथ में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध के साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जा सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। चुंबकीय प्रवाह का एसआई यूनिट क्या है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो चुंबकीय प्रवाह का ऐसा यूनिट है बेवर। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, कई एग्जाम में पूछा भी गया है। चुंबकीय प्रवाह का ऐसा यूनिट क्या है? तो बेवर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। किसी विद्युत परिपथ में फ्यूज किसमें जुड़ा रहता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो किसी विद्युत परिपथ में फ्यूज किसमें जुड़ा रहता है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो लाइव सीरीज में जुड़ा रहता है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी आंसर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किसी विद्युत परिपथ में फ्यूज जो है लाइव सीरीज में जुड़ा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। प्रकाश विद्युत प्रभाव उत्पन्न करने के लिए किस धातु का प्रयोग कैथोड की तरह किया जाता है, उसका क्या होना चाहिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव उत्पन्न करने के लिए जिस धातु का प्रयोग कैथोड की तरह किया जाता है उसमें निम्न क्रियाशीलता होनी चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Very very important question. प्रकाश विद्युत प्रभाव उत्पन्न करने के लिए जिस धातु का प्रयोग कैथोड की तरह करते हैं उसमें निम्न क्रियाशीलता होनी चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सोनोग्राफी मुख्यतः, सोनोग्राफी में मुख्यतः कौन सी तरंगें प्रयुक्त होती हैं बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सोनोग्राफी में मुख्यतः जो है पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कुछ पदार्थों का अति निम्न तापमान पर विद्युत प्रतिरोध पूर्णतः समाप्त हो जाता है, इन पदार्थों को क्या कहते हैं बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जिन पदार्थों का निम्न ताप पर विद्युत प्रतिरोध पूर्णतः समाप्त हो जाता है इन पदार्थों को अतिचालक कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A. Important question है, याद रखिएगा। अतिचालक का जो पदार्थ होते हैं अति निम्न ताप पर विद्युत प्रतिरोध पूर्णतः समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किसी चालक के दोनों अंतिम बिंदुओं के बीच बहने वाली विद्युत धारा का मान उनके बीच के विभवांतर के समानुपातिक होता है, ये किसका नियम है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ये जो है ओम का नियम है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओम के नियम के अनुसार किसी चालक के दोनों अंतिम बिंदु के बीच बहने वाली विद्युत धारा का मान उसके बीच के विभवांतर के समानुपातिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये नियम जो होते हैं इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको याद करके रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न ये रहा आपके सामने। दिष्ट धारा की आवृत्ति कितनी होती है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो दिष्ट धारा की आवृत्ति जो है शून्य होती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है दिष्ट धारा की आवृत्ति शून्य होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। डेजर्ट कूलर का शीतलन, अभी आप जो गर्मियों में कूलर इस्तेमाल करते हैं उसका ठंडक होना किस पर आधारित होता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो डेजर्ट कूलर का शीतलन जो है एवेपोरेटिंग कूलर या एवेपोरेटिव कूलिंग के आधार पर, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इवेपोरेटिव कूलिंग के सिद्धांत पर शीतलन का नियम काम करता है डेजर्ट कूलर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो एक नैनोमीटर जो है दस की घात माइनस नौ, दस की घात माइनस नौ के बराबर एक नैनोमीटर होता है। याद रखिएगा ये सीरीज पूछी जाती है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। हीरा विद्युत प्रवाहित नहीं करता है, कारण क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हीरा जो है विद्युत प्रवाहित नहीं कर सकता है, इसका कारण है इसमें कोई भी स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होते हैं तभी वो इधर से उधर जाते हैं, देन इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांजिशन एक प्रकार से कहें तो आदान प्रदान होता है। तो इसमें कोई मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होता, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन नहीं होता, इसीलिए ये करंट पास नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विषम मिश्रण से लोहे की परत को किस तकनीक से पृथक किया जाता है? क्या उत्तर हो सकता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ऐसा मिश्रण जिसमें लोहा मिक्स नहीं हो सकता है और उसमें मिक्स करने के बाद आप लोहे को अलग करना चाहते हैं तो चुंबकीय पृथक्करण के द्वारा आप अलग कर सकते हैं। लोहा जो है चुंबक में निकलकर उस मिश्रण से अलग हो सकता है। Important question, option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। चुंबकीय पृथक्करण विधि से लोहे को मिश्रण से अलग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम किससे संबंधित है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फ्लेमिंग का वाम हस्त का नियम धारा पर चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, स्क्रीन पर जो क्वेश्चन है धारा पर चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। फ्लेमिंग का वाम हस्त का या बाएं हाथ का नियम भी इसको कहते हैं, धारा पर चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ट्यूबलाइट के साथ जो चोक लगा होता है वो किसका काम करता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ट्यूबलाइट के साथ में जो चोक लगा रहता है वो एक प्रकार से प्रेरक का काम करता है। राइट आंसर हो जाएगा option number A, important question है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। हाइड्रोफोन उपकरण किसमें परिवर्तन को दर्शाता है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो बात करें हाइड्रोफोन की, तो पानी के अंदर ध्वनि को सुनने के लिए हाइड्रोफोन का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा घटक एकीकृत परिपथ के भीतर नहीं बन सकता है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इनमें से कौन सा घटक एकीकृत परिपथ के भीतर नहीं बन सकता है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ट्रांसफार्मर। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ट्रांसफार्मर एकीकृत परिपथ के भीतर नहीं बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किसी जंक्शन में प्रवेश करने वाली कुल धारा उस जंक्शन को छोड़ने वाली कुल धारा के बराबर होती है, ये किसका नियम है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो किसी जंक्शन में प्रवेश करने वाली धारा उस कुल धारा, उस जंक्शन को छोड़ने वाली कुल धारा के बराबर होती है, ये किरचॉफ का नियम है। आपने पढ़ा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, नियम एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। सौर सेल के जिस समूह को एक निश्चित पैटर्न में एक साथ जोड़ दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बहुत सारे सौर सेलों को आप एक निश्चित पैटर्न में जोड़ देते हैं तो इसे क्या कहा जाता है, पूछा जा रहा है, तो इसे आप सौर सेल पैनल कहते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, उसे सौर सेल पैनल कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा स्क्रीन पर। यदि विद्युत प्रतिरोध कम करना हो तो प्रतिरोधकों की संख्या को किससे जोड़ना चाहिए, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विद्युत प्रतिरोध कम करना हो तो प्रतिरोधकों की संख्या को जो है समांतर श्रेणी में जोड़ना चाहिए। हमारे घर में लगे हुए मोस्टली उपकरण समांतर श्रेणी में लगे होते हैं, जिससे प्रतिरोधकता उनकी कम हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है तो कैथोड किरण या कैथोड रे जो है वो विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। बाकी एक्स किरणें, आर किरणें और इंफ्रारेड किरणें जो हैं, ये अवरक्त किरणें, ये सब विद्युत चुंबकीय तरंग हैं और तरंग नहीं है विद्युत चुंबकीय तो कैथोड किरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। धातु कमरे के तापमान में कैसी कैसी हो सकती हैं, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो धातु कमरे के तापमान पर द्रव भी हो सकती हैं और ठोस भी हो सकती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि पारा जो है रूम टेम्परेचर पर धातु होते हुए लिक्विड में पाया जाता है। Option number B, option number C, माफ करिएगा, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। धातु कमरे के तापमान पर ठोस या तरल दोनों अवस्था में हो सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, धातुएं विद्युत का वहन क्यों कर पाती हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो धातुएं विद्युत का वहन इसलिए कर पाती हैं क्योंकि उनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं और एक्चुअल में मुक्त इलेक्ट्रॉन्स के कारण ही विद्युत एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकती है। तो ये हमेशा पॉइंट याद रखिएगा, मुक्त इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका क्या होती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इस्पात के गोले में पदार्थ की मात्रा उसका द्रव्यमान होती है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुण नहीं है, बतलाइए क्या होगा इसका उत्तर। चलिए देखते हैं। तो इनमें से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुण नहीं है? तो विद्युत चुंबकीय तरंगें व्यतिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगें व्यतिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती हैं। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है, मानक स्थितियों में सतत वोल्टता पर दिष्ट विद्युत धारा के स्रोत के रूप में किस विद्युत रासायनिक सेल के प्रयोग किए जाते हैं, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो दिष्ट धारा के रूप में किस विद्युत रासायनिक सेल का प्रयोग करते हैं? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बैटरी का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। मानक स्थितियों में सतत वोल्टता को प्रभावित करने के लिए, प्रवाहित करने के लिए विद्युत रासायनिक सेल का प्रयोग किया जाता है। उसको क्या बोलते हैं? बैटरी बोलते हैं। रासायनिक ऊर्जा रहती है, विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता कितनी होती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो आदर्श वोल्ट मीटर की प्रतिरोधकता जो है असीमित होती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, बिजली के हीटर में कौन सी सामग्री प्रयुक्त होती है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बिजली के हीटर बनाने में नाइक्रोम का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई जगह पूछा गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिरोधिता का यूनिट क्या है, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रतिरोधिता का यूनिट जो है वोल्ट एम्पियर हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा option number B volt oblique ampere, या वोल्ट प्रति एम्पियर भी कह सकते हैं आप इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अच्छा विद्युत चालक है, बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो अच्छा विद्युत चालक ग्रेफाइट है इनमें से, चारों ऑप्शन में से option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ट्रांसफार्मर किसे परिवर्तित करने की युक्ति है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ट्रांसफार्मर क्या करता है? कम वोल्टेज एसी को उच्च वोल्टेज एसी में परिवर्तित करता है। कम वोल्टेज एसी को उच्च वोल्टेज एसी में ट्रांसफार्मर परिवर्तित करता है। ऑप्शन नंबर सी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विद्युत शक्ति की इकाई क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विद्युत शक्ति की इकाई है watt. Option number watt B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन विद्युत रोधी है बतलाइए, क्या होगा आंसर। चलिए देखते हैं। तो विद्युत रोधी इसमें से कांच है, कांच में से करंट नहीं जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्ट्ज क्या मापने की यूनिट है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हर्ट्ज जो है तरंगों की आवृत्ति मापने की यूनिट है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विद्युत चुंबक किसके बनते हैं, क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए देखते हैं। तो विद्युत चुंबक जो है नरम लोहे के बनते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा का पता लगाने के लिए किया जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग प्रेरित धारा की दिशा का पता लगाने के लिए करते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। जल विद्युत केंद्र में टरबाइन किससे चलती है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो जल विद्युत केंद्र में टरबाइन जो है पानी के कारण चलती है। पानी फोर्स से आकर टरबाइन पर गिरता है, जिसके गति से टरबाइन गति प्राप्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बिजली संचरण के लिए लोहे के तारों के बजाय तांबे के तार प्रयोग किए जाते हैं, कारण क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा बिजली संचरण यानी कि विद्युत के आदान प्रदान के लिए लोहे की जगह तारे तांबे के तार प्रयुक्त किए जाते हैं, क्योंकि लोहे की अपेक्षा तांबा बेहतर बिजली का सुचालक होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लोहे की अपेक्षा तांबा बेहतर बिजली का सुचालक होता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये थे 40 क्वेश्चन जो कि एग्जाम ओरिएंटेड आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेकर आया हूं। आज रात 10 बजे मैं लाइव क्लास में आपके लिए अपने इस चैनल पर आ रहा हूं। आप अपने दोस्तों तक भी ये न्यूज़ पहुंचा दीजिए, शेयर करिए वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा। कमेंट बॉक्स में आपका स्कोर ज़रूर शेयर करिए कि आपने कितना स्कोर गेन किया। अगर आप हमारे नए चैनल पर नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। हमारे चैनल पर दिन भर में 3 वीडियो अपलोड होते हैं, सुबह 6 बजे, सुबह 10 बजे, देन शाम को 7 बजे। तो इन तीनों वीडियोस को ज़रूर देखें। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और रात में 10 बजे हम लाइव आ रहे हैं, लाइव ज़रूर आइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का दिन शुभ हो।